नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं, ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं Integral Coach Factory चेन्नई के अंतर्गत ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और नोटिफिकेशन का डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देखिए 31/5/2023 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी जानकारी दिया था, लेकिन कल की डेट से इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है और यदि आप कहेंगे तो मैं इस पर एक फुल डिटेल में वीडियो भी बना दूंगा, जिससे कि आप मोबाइल के द्वारा भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने एक What's App Group बना रखा है जिसमें कोई भी नई भर्ती आती है, कोई भी गवर्नमेंट जॉब आती है, वो सबसे पहले आपको उसमें जानकारी दी जाती है। तो आप हमारे ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो What's App Group का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप एकमात्र क्लिक करके आप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं और जो भी जानकारी चाहिए आप डायरेक्ट पूछ भी सकते हैं। यहाँ पर यदि बात करें फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है और इसमें किन किन छात्रों को मौका दिया जा रहा है, तो सबसे पहले आप ध्यान रखिएगा, ये फॉर्म कल की डेट से अर्थात 31/5/2023 से भरना स्टार्ट हुआ है और 30/6/2023 तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। और यहाँ पर बात करें कहाँ से ये फॉर्म को अप्लाई करना है, तो सबसे पहले आपको आना है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की ये ऑफिशियल वेबसाइट है और यहीं से आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस इन्होंने बता रखा है। सबसे पहले आपको फिल द ऑनलाइन एप्लीकेशन, उसके बाद यहाँ पर जो इसका प्रोसेस रखा गया फीस पेमेंट का वो आपको करना है। उसके बाद सारी चीज़ जो आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको करना है, अटैचमेंट यहाँ पर करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको करना है फिल द ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक, और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं या आप एक E X I T I candidate हैं, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर अगला प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा जब आप यहाँ पर सेलेक्ट कर पाएंगे। जैसे आप यहाँ पर सेलेक्ट करते ITI, तो आपको जो यहाँ पर पूरी डिटेल में भरने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको कल की डेट में बताऊंगा कि कैसे आप मोबाइल के द्वारा भी इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो आप केवल इसके बारे में आज की डेट में डिटेल में जानकारी देख लीजिए, ताकि फॉर्म भरते समय आपको कोई भी किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। यदि बात करें इसमें कौन से छात्र अप्लाई कर पाएंगे, मतलब कि ITI के कौन से ट्रेड के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो आपको जो यहाँ पर ट्रेड देखने को मिला है, सबसे पहले आप देखिए कारपेंटर के छात्र अप्लाई कर पाएंगे, इलेक्ट्रीशियन है, फिटर है, मशीनिस्ट है, पेंटर है, वेल्डर है। इसके बाद यहाँ पर एम एल टी देखने को मिल जाता है, एम एल टी यहाँ पर पैथोलॉजी देखने को मिल जाता है। इस तरह आपको यहाँ पर बहुत सारे आपको सीट देखने को मिल जाती है। टोटल यदि यहाँ पर सीट की बात करें साथियों तो सात सौ बयासी, कितना साथियों सात सौ बयासी इसमें आपको टोटल सीट देखने को मिल जाती है, जिसमें जो अप्लाई कर पाएंगे दसवीं पास, दसवीं पास प्लस जो छात्र ITI कंप्लीट कर चुके हैं वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कुछ जो यहाँ पर सीट आपको देखने को मिले, यहाँ पर दो सीटें, इसमें दसवीं पास भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास इस ट्रेड से है, यदि आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर नीचे आ जाइए स्क्रॉल करते हुए, कुछ इसके बारे में कुछ टर्म एंड कंडीशन भी दिया गया है, जिसको आप यहाँ पर पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा, अन्यथा कोई भी जरूरी नहीं है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि जो भी छात्र इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे उनकी उम्र क्या होनी चाहिए। तो उम्र के बारे में इन्होंने यहाँ पर जानकारी दे रखी है, 15 से 24 वर्ष के जो छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और उनका जो उम्र काउंट किया जाएगा वो 30/6/2023 से काउंट किया जाएगा। और उनका जो यहाँ पर उम्र में छूट देखने को मिल जाती है, जिसमें यहाँ पर इन्होंने साफ तौर पे बता रखा है कि जो उम्र में छूट देखने को मिलेगी वो छात्र यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा, ओबीसी के लिए यहाँ पर 3 साल की छूट है और 5 साल की छूट उन छात्रों को देखने को मिल जाती है जो छात्र एस सी के कैंडिडेट है, तो ध्यान रखिएगा। और जो छात्र पी डब्ल्यू बी डी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर 10 साल की छूट देखने को मिल जाती है। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो हर एक यहाँ पर ट्रेड के लिए, जैसे कि फिटर, इलेक्ट्रीशियन, मैसनिस्ट के लिए आपको जो यहाँ पर जानकारी क्वालिफिकेशन की दे रखी है, जिसमें यही कहा जा रहा है कि आपका 10वीं में कम से कम 50% आपका मार्क होना चाहिए और जो आपका जो यहाँ पर ट्रेनिंग पीरियड होगा वो 1 साल इसमें आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। क्योंकि ये जो आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है ITI की निकल के आ रही है, तो ITI की यदि बात आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो 1 साल इसमें आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। और ध्यान रखिएगा आपका जो 10वीं पास होना चाहिए वो मैथमेटिक्स से होना चाहिए और 10+2 सिस्टम पद्धति से आपका 10वीं पास होना चाहिए। नीचे आप आइए साथियों तो यहाँ पर आपको कारपेंटर और यहाँ पर पेंटर और यहाँ पर वेल्डर जो ट्रेड देखने को मिल जाता है, सेम कंडीशन इसमें भी रखी गई है और 1 साल इसमें भी आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। और सब में आपका जो है 50% जो मार्क है वो आपका यहाँ पर कंफर्म कर दिया गया, तो 10वीं में आपका कम से कम 50% मार्क है तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर नीचे आ जाइए स्क्रॉल करते हुए, तो जो आपको इसमें ट्रेनिंग दिया जाएगा अप्रेंटिसशिप के अंतर्गत, उसमें आपको अलग-अलग पेमेंट दिया जाएगा। फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जो छात्र 10वीं पास है उनको यहाँ पर 6000 पर मंथ है और फ्रेशर कैंडिडेट जो यहाँ पर 12वीं का मार्कशीट लगाएंगे उनको यहाँ पर 7000 पर मंथ पेमेंट देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर ITI कैंडिडेट के लिए जो कहा जा रहा है वो यहाँ पर ध्यान रखिएगा 7000 पर मंथ आपको दिया जाएगा। तो काफ़ी यहाँ पर इंपॉर्टेंट जानकारी इन्होंने साठ में दे रखी है। यदि बात करें यहाँ पर फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के बारे में मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया है। और ये जो अप्लाई किया जाएगा 31/5/2023 से इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है और 30/6/2023 तक ये फॉर्म भरा जाएगा। तो जो भी छात्र अभी फॉर्म को अप्लाई नहीं किए, आपके पास सुनहरा मौका है, आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी यदि यहाँ पर बात करें सिलेक्शन की, तो इसमें किसी भी तरह का आपका एग्जाम नहीं होगा और न ही इंटरव्यू होगा, केवल आपका जो होगा साथियों मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो बिल्कुल आपको कोई भी यहाँ पर घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको इसमें किसी भी तरह का एग्जाम और न ही इंटरव्यू देने की जरूरत पड़ेगी। नीचे आप आइए साथियों, तो यहाँ पर जो इसके बारे में जानकारी इन्होंने दे रखी है वो सारी जानकारी इन्होंने साठ में दे रखी है, जिससे कि आप अच्छे तरह से समझ पाएँ। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।